Hello everyone, welcome back to the homework corner. I hope you all will be fit and fine. So आज हम करेंगे एक्सरसाइज 10.3 का पार्ट टू। पार्ट वन में ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, जहां पे मैंने question number 1 से लेकर 7 तक एक्सप्लेन किया था और आज पार्ट टू में हम पूरी एक्सरसाइज को कवर करेंगे। So let's start the video. उससे पहले अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो please don't forget to subscribe my channel, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको सारे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल सके। सो क्वेश्चन नंबर 8 में हमारा क्या गिवन है, आपको एक रेक्टेंगल फ्लोर गिवन है, ठीक है, जिसकी लेंथ है आपकी 5 मीटर और 4 मीटर उसकी विड्थ है, या आप ब्रेथ भी बोल सकते हो। यहाँ पर हमें कारपेट बिछाना है और जो कारपेट है वो हमें स्क्वायर में गिवन है 3 मीटर बाय 3 मीटर, यानी कि 3 मीटर का जो है 3 मीटर बाय 3 मीटर का एक स्क्वायर कारपेट हमें उस पे, उस फ्लोर पे बिछाना है। तो हमसे पूछा गया है उस एरिया, वो एरिया पूछा गया है फ्लोर का जो कोई कंप्लीट नहीं हुआ, जो कारपेट से जिसपे कारपेट नहीं है, जो कवर नहीं हो पाया। सो चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर इस फ्लोर का जो है एरिया निकाल लेंगे। So length of the floor, ठीक है, ये जो फ्लोर है आपका इसकी लेंथ गिवन है 5 मीटर। फिर हम इसकी ब्रेथ लिख लेंगे और जो ब्रेथ है वो है इसकी 4 मीटर। नाउ जो एरिया हो जाएगा फ्लोर का, एरिया ऑफ the floor, जो आपका एरिया हो जाएगा वो आपका हो जाएगा 20 स्क्वायर मीटर, ठीक है। ये कैसे निकाला, 5 मीटर इंटू 4 मीटर आपका हो गया 20 स्क्वायर मीटर। Now carpet है जो है, यहाँ पे कारपेट का मेजरमेंट दिया है कि जो कारपेट है ना वो 3 मीटर का होना चाहिए, स्क्वायर है। तो देखिए अभी हमें क्या करना पड़ेगा, अभी हमें पता नहीं है कि कारपेट कितना यूज किया है, तो हमें कारपेट का एरिया भी निकालना पड़ेगा, ठीक है। सो यहाँ पे मैं निकाल रही हूँ आपका area of carpet. So carpet का एरिया हमारा क्या हो जाएगा, साइड इंटू साइड, यानी कि 3 मीटर इंटू 3 मीटर, ठीक है। सो ये आपका आ जाएगा थ्री थ्री नाइन स्क्वायर मीटर, ठीक है, आपका 9 स्क्वायर मीटर आ गया। सो अभी हमसे पूछा गया है area of floor that is not carpeted या that is not covered, वो एरिया बताओ जिसपे कारपेट नहीं आया। देखिए जो कारपेट है वो है आपका 9 स्क्वायर मीटर, ठीक है, उसका जो मेजरमेंट है, और जो हमारा फ्लोर है उसका एरिया है इतना। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम 20 मीटर में से स्क्वायर मीटर में से 9 स्क्वायर मीटर को घटा देंगे, तो हमारा जो 11 स्क्वायर मीटर एरिया है वो कवर नहीं हुआ है, ठीक है, वो हमारा कवर नहीं हुआ है।
अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की। क्वेश्चन नंबर 9 मैंने यहाँ पे ले ही लिया है बिकॉज वो क्वेश्चन जो है वो इजी है, आप लोग कर सकते हो। सो क्वेश्चन 10 में हमें एक फिगर दी गई है और बताया गया है कि इसको हमें क्या करना है, स्प्लिट करना है, यानी कि इसको तोड़ना है किसमें, रेक्टेंगल में, और फिर हमें इनका एरिया फाइंड आउट करना है। ये यहाँ पे जो है आपका 3 सेंटीमीटर है, ये भी 3 सेंटीमीटर है, ये आपका 4 सेंटीमीटर है, ठीक है, और ये आपका 4 सेंटीमीटर है, इधर भी ये 2 सेंटीमीटर है, ये भी आपका 2 सेंटीमीटर है, ये आपका 3 सेंटीमीटर है और ये आपका 1 सेंटीमीटर है। ओके, सो सबसे पहले हम इसको स्प्लिट कर लेंगे। स्प्लिट करने के लिए सबसे पहले हम इसको देखिए, एक तो ये हो जाएगा हमारा रेक्टेंगल, ठीक है, उसके बाद एक रेक्टेंगल हमारा ये हो जाएगा, लेकिन इसको हमें ऐसे करना पड़ेगा, और एक रेक्टेंगल ये हो गया हमारा और एक ये, टोटल 4 रेक्टेंगल इस फिगर में हमारे बन जाएंगे। तो सबसे पहले जो हमें करना है वो ये करना है कि हमें पता होना चाहिए कि जो एरिया हमने अभी निकाले हैं, ठीक है, जो एरिया हमने अभी निकाले हैं उनका मेजरमेंट कितना आएगा, ठीक है। जैसे कि अभी यहाँ पे यहां से यहां तक 4 है, अभी यहाँ पे हाफ हो गया है, तो ये आपका जो एरिया है, ठीक है, वो आपका हो गया 2 सेंटीमीटर, ठीक है। ये भी आपका यहां से यहां तक 2 सेंटीमीटर है, लेकिन यहाँ पे देखिए इतना और आगे कवर हो गया है, तो ये हमारा कितना है वो भी हमें जानना होगा, ठीक है। ये हमारा इधर से कितना है, ठीक है। सो इसके अलावा ये आपका यहाँ तक है 3 सेंटीमीटर और ये आपका यहाँ तक है 2 सेंटीमीटर, तो जो इतना हिस्सा कवर हुआ है हमारा वो आपका है 1 सेंटीमीटर, ठीक है। तो आपका 2 सेंटीमीटर ये हो गया और 1 ये हो गया, समझ रहे हैं आप मेरी बात। ये इधर आपका 1 है और ये भी आपका 1 है और 2 इधर, तो टोटल ये हिस्सा आपका हो गया 3 सेंटीमीटर, ठीक है, और ये आपका हो गया 1 सेंटीमीटर। यहां तक ये आपका हो जाएगा अब 3 सेंटीमीटर, क्योंकि ये इसके इक्वल है तो ऑब्वियसली ये आपका 3 सेंटीमीटर है और ये आपका 1 सेंटीमीटर हो गया, ठीक है। ये आपका 1 सेंटीमीटर, ये बिल्कुल इसके जस्ट अपोजिट है, तो ये भी आपका 1 सेंटीमीटर, और यहां से यहां तक ये आपका हो गया 2 सेंटीमीटर, क्योंकि ये बिल्कुल जस्ट इसके इक्वल है, तो ये अगर ये यहां तक 2 है तो ये भी आपका 2 हो जाएगा, ठीक है। यहां तक आपको क्लियर हो गया। ये आपका हो जाएगा यहां से यहां तक 3 सेंटीमीटर। तो ये वाली फिगर आपको क्लियर हो गई, ये वाली फिगर क्लियर हो गई। ये आपका बनेगा 4 सेंटीमीटर। कैसे, 1 ये है और 2 ये है, टोटल 3 है, ठीक है। यहां तक का टोटल 3 है और ऊपर 1 है, तो ये आपका 4 सेंटीमीटर बनेगा। कितना बनेगा आपका, 4 सेंटीमीटर बनेगा। यहाँ पे आपका ये है 2 सेंटीमीटर, ठीक है, और ये आपका हो गया 4 सेंटीमीटर। सो अब टोटल हमारा पूरा 4 इसमें, अ, जो है रेक्टेंगल बन चुके हैं। अब हम इनका नेम रख देते हैं ताकि आपको एरिया फाइंड आउट करने में इजी हो। तो मान लेते हैं ये आपका ए, बी, सी और डी, ठीक है। पहले मैंने इसको मान लिया ए बी सी डी, इस वाले रेक्टेंगल को, तो मैं यहां पर लिखूंगी एरिया ऑफ, ठीक है, area of A B C D है ना, area of Rectangle A B C D, ठीक है। अब देखिए ये भी टू आपका, ये भी टू, ये फोर और ये फोर। अब एरिया क्या होता है हमारा, लेंथ इंटू ब्रेथ, यानी कि four centimetre into two centimetre, ये हो गया हमारा एट स्क्वायर सेंटीमीटर, ठीक है। अब ये वाला तो हमने कवर कर लिया, अब इसकी बात करते हैं। सो यहाँ पे चलिए हम इसका भी नेम रख देते हैं A B C D E F, ये एफ, ई एफ जी और ये हो गया हमारा एच, ठीक है, E F G H. So area of E F G H, I know थोड़ा सा मैसी हो गया, लेकिन ध्यान से देखिए जहां पे मैं पॉइंट आउट कर रही हूँ, सो आपको समझने में बहुत इजी हो जाएगा। ओके, सो ये हो गया हमारा ई एफ जी एच। देखिए ये भी थ्री सेंटीमीटर, ये भी आपका थ्री सेंटीमीटर हो गया है, ठीक है। और ये भी आपका जो है, ये आपका हो गया है यहाँ से थ्री सेंटीमीटर और ये भी आपका हो गया है यहाँ पर थ्री सेंटीमीटर। सो आपका ये टोटल सारा ही थ्री सेंटीमीटर है। सो कैसे निकालेंगे हम, three centimetre into three centimetre, ये आपका हो जाएगा नाइन। ये एक स्क्वायर बन रहा है, हमें बोला गया था रेक्टेंगल, लेकिन एक स्क्वायर है तो स्क्वायर का जो हम निकालेंगे साइड इंटू साइड, ये आपका आ जाएगा नाइन स्क्वायर मीटर, ठीक है, नाइन स्क्वायर मीटर। उसके बाद ये हमारा रेक्टेंगल बचता है, इसका नेम भी हम रख देते हैं इधर। तो ये आपका एच आ गया था, सो एच आई जे के, ठीक है। So area of H I sorry I H K J, ये वाला एरिया, ठीक है। आप समझ जाइए कि मैं किसका एरिया निकाल रही हूँ। Two centimetre into one centimetre, तो ये आपका आ गया two square centimetre. Now area of, ये नीचे वाली जो फिगर हमारी रह गई है, हमें इसका निकालना है, ये आई है, I am N O, अपनी मर्जी से मैंने नेम रखा है, आप भी रख सकते हो, I am N O. ये हमारा आपका बनेगा थ्री सेंटीमीटर, ये भी आपका थ्री सेंटीमीटर, ये भी आपका थ्री और ये भी three. So three centimetre into three centimetre, ये आपका हो जाएगा nine square centimetre. So total area जो इस फिगर का बनेगा वो आपका होगा eight plus nine plus two plus nine, ठीक है। सो ये आपका आ जाएगा सेवनटीन और इलेवन ट्वेंटी एट, ठीक है, कितना आ गया आपका ट्वेंटी एट स्क्वायर मीटर।
Square centimetre, sorry square centimetre. Question में पार्ट टू भी है, ठीक है। सो यहाँ पे हम कैसे बनाएँगे आप ये देखिए, मैं इसको पूरा आपको नहीं दिखाऊँगी, आप यहाँ पे नेम रखिएगा फिगर के। इसमें एक रेक्टेंगल पार्ट हमारा ये हो जाएगा, ठीक है, और ये दो रेक्टेंगल पार्ट, टोटल तीन पार्ट बनेंगे इसमें। सो सबसे पहले देखिए ये आपका थ्री है और ये आपका फाइव है, ठीक है। यहाँ पे आपका ये कितना है, यहाँ पे आपका ये है आपका पूरा, ये आपका थ्री है और ये आपका टू है, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपका वन बन जाएगा और यहाँ पे भी आपका वन सेंटीमीटर बन जाएगा, ठीक है। और ये आपका पूरा हो जाएगा five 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 one one, ठीक है। तो आपका एक तो ये आ गया, एक आपका ये हो जाएगा, यहाँ से ये आपका टू टू बन जाएगा और ये आपका एक साइड हो जाएगा वन सेंटीमीटर, ठीक है, one centimetre one centimetre. Same इसी तरीके से ये आपका वन सेंटीमीटर वन और ये आपका टू और ये आपका टू, क्योंकि टोटल पूरा थ्री है तो यहाँ तक आपका टू होगा। इस तरीके से हम इसको निकालेंगे। जो question number 11 है उसमें भी यही है, split the following shape into rectangles and find their areas. So यहाँ पर भी आपको दो गिवन है, मैं आपको एक ही कराऊँगी, ठीक है, या फिर कोशिश करूँगी कि मैं दोनों को इंक्लूड करा दूँ। ये इजी है, इसको आप ऐसे भी कर सकते हो, आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है। अगर मैं आपको इस तरीके से इसको स्प्लिट कर देती हूँ तो एक रेक्टेंगल ये बन गया, एक रेक्टेंगल आपका ये बन गया। ये आपका टू सेंटीमीटर स्क्वायर है तो ये भी आपका टू सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। ये आपका टेन है तो यहाँ तक आपका टेन हो जाएगा, क्योंकि पूरा ट्वेल्व है तो यहाँ तक आपका टेन हो गया, ठीक है। यहाँ तक आपका टेन सेंटीमीटर हो गया और ये आपका बन जाएगा टू सेंटीमीटर, ठीक है। और यहाँ तक आपका टोटल दस है तो ये आपका बन जाएगा दस और यहाँ तक ये है एट। लेकिन अगर हम इसको ऐसे करते तब आपको यहाँ पे एट की जरूरत पड़ती, लेकिन अब ये पूरा आपका दस हो गया है। मैं इसका नेम रख देती हूँ A B C D E F G, ठीक है। अब हम निकाल सकते हैं लाइक एरिया ऑफ, सबसे पहले हम इस फिगर की बात कर रहे हैं ए बी सी जी, ठीक है। सो यहाँ पे ये आपका टेन सेंटीमीटर, टेन सेंटीमीटर आपकी लेंथ है और जो आपकी ब्रेथ है वो है टू सेंटीमीटर, ट्वेंटी स्क्वायर सेंटीमीटर। अब हम बात करेंगे एरिया ऑफ कौन से की, सो ये हो जाएगा हमारा जी डी ई एफ, ठीक है। ये हमारा हो जाएगा यहां से ये वाला ten centimetre into two centimetre, ठीक है। ये भी हमारा टू है, ट्वेंटी स्क्वायर सेंटीमीटर। सो जो टोटल एरिया हमारा हो जाएगा वो आपका आ जाएगा twenty plus twenty forty square centimetre. दोनों को हमने ऐड कर दिया है, ठीक है, दोनों को हमने ऐड कर दिया है। फिगर है इसमें ये सारी साइडें आपकी है सेवन सेंटीमीटर की है, कितनी की है सेवन।
सेवन सेंटीमीटर की है। सो यहाँ पे देखिए, ये भी आपका सेवन सेंटीमीटर, ये भी आपका सेवन, ये भी आपका सेवन। तो यहाँ पे जितने भी है ना, ये क्या बन रहे हैं हमारे स्क्वायर्स बन रहे हैं, ठीक है। कितने स्क्वायर्स बन रहे हैं टोटल? फाइव। तो यहाँ पे हम एक स्क्वायर का एरिया फाइंड आउट कर लेंगे और उसको फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे। So area of one square, ठीक है, एक स्क्वायर का आप एरिया निकाल लो, क्या आ जाएगा सेवन सेंटीमीटर इंटू सेवन सेंटीमीटर, ठीक है, आपका हो गया सेवन सेवन जा forty nine square centimetre. So area of five square, क्योंकि टोटल हमारे फाइव बन रहे हैं, हमने एक का निकाल लिया, तो अब इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपका पांचों का जो है आपका आ जाएगा। और इस तरीके से आप मल्टीप्लाई करके इनका भी एरिया फाइंड आउट कर सकते हो। जो आपका आंसर है वो आएगा 245 स्क्वायर सेंटीमीटर। उसके बाद जो नेक्स्ट फिगर है वो इस तरीके से दी हुई है, तो आप इसको निकाल लीजिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, टाइल्स लेंथ। जो टाइल है, एक टाइल गिवन है हमें, उसकी मेजरमेंट गिवन है कि उसकी लेंथ इतनी, उसकी ब्रेथ इतनी है। और उसके बाद इसमें दो पार्ट है ट्वेल्व क्वेश्चन में, एक रेक्टेंगल रीजन है, ठीक है, रेक्टेंगल रीजन है, उसका एरिया क्या है, उसकी लेंथ क्या है हंड्रेड सेंटीमीटर और उसकी ब्रेथ है one hundred forty four centimetre. So ये जो रेक्टेंगल रीजन है एरिया, इसमें हमें टाइल लगानी है और टाइल की मेजरमेंट इतनी है, तो पूछा गया है कि नंबर ऑफ टाइल की रिक्वायरमेंट कितनी होगी, ठीक है। ये क्वेश्चन हमें गिवन है, क्या हमें टाइल की लेंथ और ब्रेथ गिवन है और एक रेक्टेंगल एरिया जिसमें हमें ये टाइल लगानी है, ठीक है। तो पूछा गया कि कितनी टाइल्स की भी जरूरत पड़ेगी, तो सबसे पहले चलो हम फाइंड आउट कर लेते हैं जो रेक्टेंगल रीजन है उसका एरिया। सो लिखते हैं, सबसे पहले हम लिखेंगे लेंथ ऑफ द रीजन, ठीक है, वो जो एरिया है उसकी लेंथ हमें कितनी गिवन है हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक है। फिर हम उसकी ब्रेथ लिख लेंगे इधर, sorry a breadth of the region, जो रीजन है उसकी ब्रेथ है 144 centimetre. So area of the region, जो एरिया है उस रेक्टेंगल रीजन का, उस एरिया का, वो हमारा हो जाएगा 100 सेंटीमीटर इंटू 144 सेंटीमीटर। सो हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आ जाएगा 14,400 स्क्वायर सेंटीमीटर। ये हमारा हो गया area. Now area of tile find out करेंगे। So length of the tile, जो टाइल है उसकी लेंथ है 12 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर हम उसकी ब्रेथ फाइंड आउट कर लेंगे। जो ब्रेथ है गिवन हमें, breadth of the tile वो है हमारी 5 centimetre. So area of tile, ठीक है, एरिया ऑफ टाइल, जो टाइल की मेजरमेंट है वो आपकी आएगी 60 स्क्वायर सेंटीमीटर, ठीक है, 60 स्क्वायर सेंटीमीटर। यहाँ पे मैंने सेंटीमीटर नहीं लिखा है तो आप लिख लीजिएगा। सो अब नंबर ऑफ टाइल्स रिक्वायर्ड, कितनी टाइल्स की हमें जरूरत पड़ेगी वो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे। सो, उसको फाइंड आउट करने के लिए एरिया ऑफ रीजन, यानी कि उस रेक्टेंगल जो एरिया है, प्लॉट जो भी हमें गिवन है उसका एरिया, और एरिया ऑफ टाइल, वो जो टाइल है उसका मेजरमेंट कितना है, उसका एरिया कितना है, उससे हम डिवाइड कर देंगे तो हमारा जो आंसर है वो आ जाएगा। सो एरिया ऑफ रीजन ये है, और जो हमारी टाइल है उसका है आपका 60 स्क्वायर सेंटीमीटर, ठीक है। सो, uh, सिक्सटीन, uh, सॉरी, सिक्स वन जा, सिक्स टू जा ट्वेल्व एंड सिक्स फोर जा, तो टोटल जो हमें, uh, टाइल्स है वो पड़ेंगी उस एरिया में लगाने के लिए 240। कितनी पड़ेंगी? 240। इसका जो बी पार्ट है वो भी आप इसी तरीके से कर सकते हो, बिल्कुल ऐसे ही लिखकर। सो, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। Hope you like the video. इसी के साथ ही एक्सरसाइज हो जाती है खत्म, और अब मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, stay safe, stay healthy.